हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल BANKING Vidyarthi पर। और आज हम देखने वाले हैं किन किन क्षेत्रों के नाम केंद्र सरकार के द्वारा बदले गए हैं। और आज हम इस वीडियो में इस टॉपिक को कवर करने वाले हैं और इस टॉपिक से आपको 2023 में होने वाले EXAM में आपको एक क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा। और आप लोगों को अगर आप इस, इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel BANKING Vidyarthi से भी जुड़ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती से नाम बदल के नई राजधानी क्या हो गई है, तो इसका सही आंसर रहेगा विशाखापट्टनम। अब आंध्र प्रदेश की राजधानी को अगर हम बताएं तो वह रहेगा विशाखापट्टनम। अब आने वाले EXAM में अगर आपको आंध्र प्रदेश की राजधानी पूछी जाती है तो आप उसका आंसर विशाखापट्टनम ही करके आएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति भवन में ऐतिहासिक मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो इसका नाम कर दिया गया अमृत उद्यान। राष्ट्रपति भवन के अंदर ऐतिहासिक गार्डन है जिनका नाम पहले था मुगल गार्डन, जो कि अब जाना जाएगा अमृत उद्यान के नाम से, आप उसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो तुर्की देश का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तुर्की देश का अगर हम नया नाम की बात करें तो वह रहेगा तुर्की। अब इसको तुर्की नाम से इसको जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी ने पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीपों का नामकरण किया है, जिनका नामकरण किया है परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पे 21 बड़े अनाम द्वीपों का नामकरण हो गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वह केंद्र सरकार ने दिल्ली के राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन का नाम बदल के नया नाम क्या रखने की घोषणा की है, तो इसका नया नाम रहेगा कर्तव्य पथ, जो कि आप इस फोटो में देख सकते हो, जो कि इंडिया गेट के आगे है। इस पथ को पहले राजपथ के नाम से जाना जाता था, अब इसको कर्तव्य पथ के नाम से इसको जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मोटे अनाज का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है, तो मोटे अनाजों को अब श्री अन्न के नाम से आप इनको याद रखोगे, तो अब श्री अन्न, मोटे अनाज को श्री अन्न के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश के राज्य सरकार ने भोपाल के इस्लाम नगर गांव का नाम बदल के नया नाम क्या रख दिया है, इस्लाम नगर गांव का नया नाम रह, अब रहेगा जगदीशपुर, जो कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। जगदीशपुर अब इस्लाम नगर का नया नाम रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि गोवा के अंदर है, जिसका नाम बदलकर नया नाम क्या रख दिया गया है, तो नया नाम अब रहने वाला है मनोहर पर्रिकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि गोवा के सीएम भी रह चुके हैं, उनके नाम पर इस मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को नामकरण किया गया है Manohar Parrikar international airport. Next अगर हम बात करें तो डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स वायरस का नाम बदल के नया नाम क्या रख दिया गया है, मंकी पॉक्स का नया नाम अब रहने वाला है एम पॉक्स। एम पॉक्स के नाम से अब मंकी पॉक्स को जाना जाएगा। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति राशिद अल मकतूम ने अल मिन मिनहाद शहर का नाम अल मिनहाद शहर का नाम रख दिया गया है, नया नाम रहने वाला है हिंद शहर के नाम से अब वो जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री कौशल काम कार्यक्रम का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है, नया नाम रहेगा पीएम विकास।
पीएम विकास के नाम से उसको जाना जाएगा। केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में नगर पालिका परिषद मुंडेरा बाजार का नाम बदल के क्या कर दिया है? मुंडेरा बाजार को अब चोरा चोरी चोरी चोरा के नाम से जाना जाएगा, जो कि पहले यहाँ चोरा चोरी कांड हुआ था, उनके नाम पर इसको रखा गया है चोरी चोरा बाजार। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो रहेगा उत्तर प्रदेश के देवरिया जिलों में तेलिया अफगान गांव का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? तेलिया अफगान गांव का नाम रहेगा तेलिया शुक्ला के नाम से अब इसको जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने पुरुष test player of the year award का नाम बदल के किस क्रिकेटर के नाम पे रखा गया है? तो वो रखा गया है शेन वॉर्न। अब शेन वॉर्न के नाम से ही जाना जाएगा पुरुष test cricket test player of the year award. Next अगर हम बात करें तो वो रहेगा महिला क्रिकेटर झूलन गोस्वामी के नाम पर स्टेडियम के किस एक स्टैंड का नाम रखा गया है? तो वो रखा गया है ईडन गार्डन स्टेडियम, जो कि कोलकाता के अंदर है। उसके अंदर स्टेडियम में एक स्टैंड रहेगा जो कि झूलन गोस्वामी के नाम पे रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो पृथ्वी से तीन सौ बानवे प्रकाश वर्ष दूर स्थित और सूर्य के निकट तारे का नाम भारत के किस प्रधानमंत्री के नाम पर रखा गया है? तो वो रखा गया है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से। अब पृथ्वी के तीन सौ बानवे प्रकाश वर्ष दूर और सूर्य के निकटतम तारे का नाम रहेगा अटल बिहारी वाजपेयी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अहमदाबाद दिल्ली के बीच चलने वाली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? उसका नाम कर दिया गया है अक्षरधाम एक्सप्रेस, जो कि अब जानी जाएगी अक्षरधाम एक्सप्रेस के नाम से संपर्क क्रांति। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अरुणाचल प्रदेश के किबिथ मिलिट्री स्टेशन का नाम बदल के क्या कर दिया है, जो कि हमारे पहले सीडीएस थे general Bipin Rawat military garrison के नाम से वो अब जाना जाएगा किबिन मिलिट्री स्टेशन, जो कि कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने अपनी पार्टी का नाम बदल के तेलंगाना राष्ट्र समिति से बदल के नया नाम कर दिया है, तो नया नाम रहेगा भारत राष्ट्र समिति बीआरएस के नाम से अब उनकी पार्टी जानी जाएगी। तेलंगाना के मुख्यमंत्री है चंद्रशेखर राव और उनकी पार्टी का नाम था पहले टीआरएस, जो कि अब जाना जाएगा बीआरएस के नाम से। नेक्स्ट अगर हम बात करें चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम रहेगा अब शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार के अंत्योदय अन्न योजना और प्राथमिक घरेलू लाभार्थी को मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध करवाने के लिए नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का नाम क्या कर दिया है, जिसका नाम रहेगा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना PMGKAY। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र जो कि नई दिल्ली में है का नाम बदल के क्या कर दिया है, जिसका नाम रहेगा भारत अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदल के क्या कर दिया है, रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदल के कर दिया है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा आरपीएफएस के नाम से जाना जाएगा, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो करगिल के द्रोस सेक्टर पॉइंट इक्यावन चालीस पहाड़ी का नाम बदल के क्या कर दिया है, उसका नाम कर दिया है गन हिल के नाम से अब वो जानी जाएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान का नाम बदल के क्या कर दिया है, नूर सुल्तान को अब जाना जाएगा अस्ताना के नाम से, अस्ताना के नाम से अब जाना जाएगा और कजाकिस्तान की राजधानी रहेगी अस्ताना। नेक्स्ट अगर हम बात करें महाराष्ट्र के औरंगाबाद शहर का नाम बदल के क्या कर दिया है, औरंगाबाद शहर का नाम अब रहेगा संभाजी नगर। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम बदल के किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पे रखा गया है, तो वो रखा गया है सुनील गावस्कर के नाम के ऊपर। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रेल मंत्रालय द्वारा बेंगलोर मैसूर टीपू एक्सप्रेस का नाम बदल के क्या कर दिया है, टीपू एक्सप्रेस को अब जाना जाएगा Wodeyar express, Wodeyar express. Next अगर हम बात करें तो दिल्ली सरकार द्वारा हरिजन शब्द के प्रतिबंध लगाकर कौन सा शब्द इस्तेमाल करने की घोषणा की है, तो उसकी जगह इस्तेमाल किया जाएगा डॉक्टर अंबेडकर वर्ड का यूज वहाँ पे किया जाएगा हरिजन शब्द की जगह। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कनाडा के मरखम शहर का में एक सड़क का नाम भारत के किस संगीतकार के नाम पे रखा गया है, तो वो रखा गया है ए आर रहमान जी के नाम पे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आर्मी इंस्टीट्यूट पुणे का नाम ए एस आई पुणे का नाम बदल के क्या किया गया है, तो ए एस आई पुणे का नाम बदल के किया गया है नीरज चोपड़ा स्टेडियम के नाम से अब उसको जाना जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र राज्य सरकार ने चिपी ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदल के क्या कर दिया है, तो इसका नाम रहेगा नाथपाई हवाई अड्डा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो किस देश ने अपने राष्ट्रीय गान की पंक्ति for we are young and free के बदलकर क्या कर दिया गया है, for we are one and free कर दिया गया है। यंग की जगह वन को उसके अंदर ऐड किया गया है, तो वो किया गया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा अपने राष्ट्रीय गान के अंदर चेंजेस किया गया है। फॉर वी यंग की जगह फॉर वी आर वन किया गया है। हाल ही में मुंबई के church gate stadium station, church gate station का नाम बदल के क्या कर दिया है, चर्च गेट स्टेशन का अब नाम रहने वाला है C D Deshmukh railway station. Next है केंद्र सरकार ने नेहरू संग्रहालय का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, नेहरू संग्रहालय को अब जाना जाएगा प्रधानमंत्री संग्रहालय के नाम से आप उसको जानोगे। और क्वेश्चन अगर आपको आता है नेहरू संग्रहालय का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तो इसका सही आंसर रहने वाला है प्रधानमंत्री संग्रहालय। नेक्स्ट रहने वाला है असम कैबिनेट ने राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा ओरंग राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है इंडोनेशिया की नई राजधानी क्या होगी, इंडोनेशिया की नई राजधानी होगी नुसांतारा। नेक्स्ट है साबरमती जो कि गुजरात के अंदर है, साबरमती घाट का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, साबरमती घाट का नाम बदल के कर दिया गया है अटल घाट। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्टेशन मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा general Bipin Rawat school. Next है, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने अयोध्या में प्रसिद्ध नया घाट बंदा चौराहा का नाम क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है हमारी प्रसिद्ध सिंगर लता मंगेशकर जी के नाम पे उनको रखा गया है। नया घाट बंदा चौराहा का अब नया नाम रहने वाला है लता मंगेशकर चौक। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश के रोहतांग सुरंग का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? रोहतांग सुरंग का अब नाम रहेगा अटल सुरंग। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र सरकार ने दौलताबाद किले का नाम बदल के क्या कर दिया है? दौलताबाद किले का नाम रहेगा अब देवगिरी किला, जो कि अब देवगिरी किले के नाम से जाना जाएगा दौलताबाद किला, जो कि महाराष्ट्र में है। अंडमान निकोबार के हेवाक हैवलॉक द्वीप का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? तो उसका नाम कर दिया गया है स्वराज द्वीप। नेक्स्ट है दिल्ली के पर्यावरण भवन का नाम बदल के क्या कर दिया है? दिल्ली के अब पर्यावरण भवन, भवन जाना जाएगा पंडित दीनदयाल अंत्योदय भवन के नाम से। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो दिल्ली के प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? दिल्ली के प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम रहेगा supreme court metro station, supreme court metro station. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel BANKING Vidyarthi से जुड़ सकते हैं। आप हमारे INSTAGRAM चैनल BANKING Vidyarthi को भी फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे भी आपको up to date current current affair आपको प्रोवाइड करवाया जाता है और क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं जो कि आपके EXAM of point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। Thank you very much.